Hello everyone, uh, my name is Galaxy and you are watching Stammering Solution. In this video, I will talk about neuroplasticity and stammering. कैसे हम इन दो कॉन्सेप्ट को मर्ज करके stammering का सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। इस वीडियो का फोकस यही होगा। तो पहले मैं बात करूंगा neuroplasticity के बारे में, देन अपन लोग ये जो एबिलिटी है ब्रेन की neuroplasticity, इसका क्या इंपॉर्टेंस है stammering क्योर करने में, उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो पहले बात करते हैं neuroplasticity के बारे में। सो डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ये है कि it's the ability of a brain to change और rewire itself throughout the life, throughout the life. ठीक है, uh, और सिंप्लीफाई करता हूँ, uh, ये जो वर्ड है neuroplasticity, न्यूरो का मतलब होता है न्यूरॉन्स। न्यूरॉन्स क्या होते हैं? ब्रेन के सेल्स होते हैं, एक फंक्शनल यूनिट होती है, काफ़ी लंबे सेल्स होते हैं कुछ इस तरीके के। ठीक है, और ये न्यूरॉन्स जो है ना, ये न्यूरो का मीनिंग तो न्यूरॉन्स हो गया, और ये जो वर्ड है प्लास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी का मतलब है एबिलिटी टू चेंज, मतलब जो न्यूरॉन्स के जो ऐसे, अ, कनेक्शन बन रखे हैं वो ऐसे हो जाएंगे, वो ऐसे हो जाएंगे, वो ऐसे हो जाएंगे, वो ऐसे हो जाएंगे, वो या फिर दो खुल जाएंगे, तीन खुल जाएंगे। सो, ये बेसिकली क्या है कि न्यूरॉन्स की एबिलिटी है अपने बीच के कनेक्शन, अपने बीच के मैप्स को रिवायर करना या फिर चेंज करना। इसी चीज को neuroplasticity कहते हैं। ठीक है, इसका एक एग्जांपल अपन लोग लेते हैं। अ, मैं बचपन से ही राइट हैंड से लिखता हुआ आया हूँ। ठीक है, तो six seventh eighth eleven twelfth अभी भी मैं राइट हैंड से ही लिखता हूँ। अभी मैं लेफ्ट हैंड से लिखने जाऊंगा तो मैं प्रॉपरली लिख नहीं पाऊंगा। क्यों? Because मैंने अपने जो न्यूरॉन्स है उसका कनेक्शन बनाया ही नहीं है। बाद में, बाद में, बाद में, ठीक है, सो मैंने अपने जो न्यूरॉन्स है उसका कनेक्शन जो है बनाया ही नहीं है लेफ्ट हैंड के, कहीं मैं बात करूँ तो। बट राइट हैंड से मैं लिखने जाऊँ तो मैं लिख लूँगा, because ऑलरेडी मैंने अपने न्यूरॉन्स के बीच में कनेक्शन बना रखा है, राइट। सो ये बेसिकली होता है neuroplasticity, कि न्यूरॉन्स के बीच का जो कनेक्शन है, जो वायरिंग है, वो through out the life change होते रहती है। ठीक है, अब इसको और सिंप्लीफाई करता हूँ, एक और एग्जांपल अपन लोग लेते हैं। मैंने टाइपिंग जो होती है, कंप्यूटर टाइपिंग, वो, अ, जब मैं 21 ईयर ओल्ड था तो उस टाइम मैंने कंप्यूटर टाइपिंग सीखी थी। ठीक है, स्टार्टिंग में मुझे जो, अ, जो, अ, कीज जो होती है, अ, कीबोर्ड पे, वो देखनी होती थी कि कहाँ पे एफ लिखा है, कहाँ पे ई लिखा है, कहाँ पे जे लिखा है, कहाँ पे के लिखा हुआ है। बट अभी लाइक मुझे ऑलमोस्ट 2 साल हो चुके हैं टाइपिंग करते हुए, अभी मैं बिना देखे टाइपिंग कर देता हूँ, बिना देखे एफ कहाँ पे, जी कहाँ पे, बहुत फास्टली कर देता हूँ। क्यों? Because मैंने टाइपिंग के लिए कुछ न्यूरॉन्स के मैप ऑलरेडी बना रखे हैं, ठीक है? और वो मैप इतने स्ट्रांग हो चुके हैं कि वो काफ़ी वो मेरे एक्शंस में भी दिखते हैं, वो मेरे बिहेवियर्स में भी दिखते हैं, वो मेरे फिंगर के मूवमेंट में ही दिखते हैं। तो यही है neuroplasticity कि थ्रू आउट the life ये जो ब्रेन के जो कनेक्शंस है, जो न्यूरॉन्स के बीच के कनेक्शन है, वो चेंज होते रहते हैं, वो रीवायरिंग होते रहती है, वो एक neural map different different create करते रहते हैं, राइट? सो ये बेसिकली कॉन्सेप्ट है neuroplasticity का। अब अपन लोग बात करेंगे stammering के बारे में। सो, क्या होता है कि जो stammering होती है, ठीक है, stammering का भी सेम चीज़ है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे राइट हैंड से लिखने की हैबिट है, जो मैंने न्यूरो कनेक्शन राइट हैंड वाले ही बना रखे हैं सेम stammering के साथ में, ठीक है। Stammering क्या होती है कि बचपन में जब आप थर्ड फोर्थ में होते हैं आपको stammering होना स्टार्ट होती है, राइट? तो आपके जो न्यूरल कनेक्शन होते हैं स्टार्टिंग में काफ़ी लो होते हैं, because वो होते हैं ना, हम लोग बोलते हैं कि मेरे पेरेंट्स को stammering थी तो मुझे भी stammering हुई, मतलब है because आपने ना कुछ कनेक्शन जो है वहाँ से इनहेरिट करे हैं, ठीक है। वो कनेक्शन बट इनहेरिट करे हैं बट वो काफ़ी काफ़ी वीक है, तीन बहुत, बहुत like less amount of connection है, वो तुम्हारे बिहेवियर को डिटरमाइन नहीं कर रहे हैं वो पर्टिकुलर स्टेज पे, बट कहीं वो कनेक्शन को आपने रिपीट किया, कहीं वो बिहेवियर को आपने रिपीट किया, then वो कनेक्शन स्ट्रांग होते जाते हैं और वो चैन बनाते जाते हैं, वो मैप बनाना स्टार्ट कर देते हैं। एज अ रिजल्ट आप जब, अ, छः साल के होते हैं, सात आठ नौ दस ग्यारह इक्कीस साल बाईस साल, आपके कनेक्शन बहुत स्ट्रांग हो रखे होते हैं और वो आपके बिहेवियर में भी दिखते हैं stammering के फॉर्म में, ठीक है। तो ये बेसिकली कॉन्सेप्ट है stammering का कि आपकी stammering भी रिजल्ट है न्यूरल मैपिंग का जो आपकी बचपन से होते हुए आई है, ठीक है। बट जो मैंने आपको सेकंड एग्जांपल दिया कि टाइपिंग मैंने 21 साल की उम्र में सीखी है, क्यों? अब कायदे से ऐसा है कि न्यूरॉन्स तो बचपन से हुए आए हैं, कनेक्ट होते हुए आए हैं, अभी तो कनेक्ट नहीं होने चाहिए, नहीं, बट 21 साल की उम्र में भी मैंने टाइपिंग करना सीख लिया, मैंने नए न्यूरो कनेक्शंस बना रखे, ठीक है। तो हम भी क्या कर सकते हैं कि जो stammering वाले न्यूरल कनेक्शंस है उसको वीक कर सकते हैं और फ्लुएंसी वाले न्यूरल कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। दो वर्ड जो मैंने बोले हैं वीक और स्ट्रॉन्ग, इनको और सिंप्लीफाई करता हूँ। क्या होता है, जैसे कि एक न्यूरॉन हो गया, सेकंड न्यूरॉन ये हो गया, ये है अभी, ये कनेक्ट हुआ, पहला कनेक्ट हुआ, ये stammering वाले लाइक न्यूरॉन्स है, मैंने stammering की, कनेक्ट हुआ, दोबारा मैंने stammering करी, ये कनेक्ट हुआ, तो जब थर्ड टाइम करी कनेक्ट हुआ, फोर्थ कनेक्ट हुआ, फिफ्थ कनेक्ट हुआ, सिक्स्थ कनेक्ट हुआ, सेवन्थ कनेक्ट हुआ, एट्थ कनेक्ट हुआ, तो ये स्ट्रांग होता जा रहा है, ठीक। क्यों हो रहा है? क्योंकि मैंने उस पर्टिकुलर एक्शन को रिपीट किया है बार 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 बार, ठीक है। अब ये हो गया स्ट्रॉन्ग कनेक्ट, बट ऐसा नहीं है कि हमेशा अब ये जुड़ा हुआ रहेगा। कहीं मैं ये एक्शन को या स्टैमरिंग के के बिहेवियर को करना बंद कर दूँ, रिपीट करना बंद कर दूँ, तो ये वीक होना स्टार्ट हो जाएगा। ये वीक हुआ, वीक हुआ, वीक हुआ, वीक हुआ, वीक हुआ, वीक हुआ, वीक हुआ और टूट गया। अब जो है बिहेवियर होगा ही नहीं, because mapping ही हट गई है, न्यूरल कनेक्शन ही मिट गया है, क्योंकि मैंने stammering कम कर दी, मैंने रिड्यूस कर दी, तो वो जो स्ट्रॉन्ग कनेक्शन था वो वीक होना स्टार्ट हो गया। अब जो मैंने बात करी है stammering कम कर दी, मतलब बंद कर दी मैंने करना, वो कैसे करेंगे? सो, मेरे बोलने का मीनिंग ये है कि मैंने क्या बोला कि कहीं मैं एक्शन को रिपीट करूंगा तो stammering के कनेक्शन मेरे स्ट्रांग होते जाएंगे, कहीं मैं एक्शन को रिपीट नहीं करूंगा तो मेरे stammering के न्यूरल कनेक्शन जो है वीक होते जाएंगे। तो अपने को सिंपली अब फोकस करना है कि कैसे हम stammering रिड्यूस करें, कैसे अपन लोग कम करें। इसके लिए आपको सॉल्यूशन ऑलरेडी पता है, block correction, prolongation, right breathing, ठीक है, जो रीडिंग प्रैक्टिस होती है जो रूम पे आप लोग करते हैं, आपको लगता है काफ़ी इनफेक्टिव है, नहीं, जो आप एक घंटा बुक को पढ़ते हो ना, एक तरीके से वो जो फ्लुएंसी वाले न्यूरल कनेक्शन है तुम्हारा माइंड बना रहा होता है माइंड में, ठीक है। तो ये बेसिकली चीज़ है कि न्यूरल कनेक्शंस तुम बना सकते हो, तुम रिपीट कर, मतलब जो एक्शन है stammering वाला उसको कम करने से जो स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है वो वीक हो गया, और कहीं तुम आप फ्लुएंसी से बोलोगे with help of techniques, various stammering techniques, तो आपके जो फ्लुएंसी वाले कनेक्शन है वो बनना स्टार्ट हो जाएंगे, वो स्ट्रांग होना स्टार्ट हो जाएंगे। और the moment के पूरा मैप कहीं बन गया फ्लुएंसी वाला, तो माइंड फ्लुएंसी में ही बिहेव करेगा। Same in case of like मेरे केस में दो साल पहले आई, मैं बहुत stammering करता था, पर अभी मैं नहीं कर रहा हूँ because मैंने अपने फ्लुएंसी वाले न्यूरो कनेक्शंस है उसको बिल्ड कर दिया है। मैप मैं दिन बे दिन डे बाय डे स्ट्रॉन्ग करते जा रहा हूँ, एज अ रिजल्ट मुझे stammering कम हो रही है, राइट। सो ये पूरा फंडा था इस वीडियो का। कंक्लूजन ये है कि न्यूरल कनेक्शंस दोबारा बनाए जा सकते हैं, रिवैम जो रिवायरिंग होती है माइंड की हो सकती है, ये कहीं हो सकती है तो आपकी stammering भी क्योर हो सकती है। काफ़ी लोग ये बोलते हैं कि stammering का कोई क्योर नहीं है, कोई सॉल्यूशन नहीं है। नहीं, सॉल्यूशन है। ये जो स्मार्ट एबिलिटी है माइंड की, neuroplasticity, तुम उसका एक, एक अच्छे लाइक एक इफेक्टिव वे में यूटिलाइज करो तो इस चीज़ का भी सॉल्यूशन है। तो ये बेसिकली वीडियो था। अ, कहीं आपको कोई गाइडेंस की रिक्वायरमेंट है कि कैसे आपको stammering को क्योर करना है, ओवरकम करना है, then आप सिंपली मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। So this is it for this video.